तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए blue chip India ltd का complete share analysis. जानेंगे हम इस video में इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल को और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। और निखिल जी ने हमें इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें, ठीक है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो कंपनी का मार्च 2023 का क्वार्टरली रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है कंपनी ने। रेवेन्यू पे कंपनी को लगभग साढ़े चार, चार सौ उनतीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ इस साल में। नेट इनकम में कंपनी साढ़े तेरह सौ परसेंट के आसपास जो है ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट में है। सोलह सौ परसेंट प्रॉफिट हुआ है कंपनी को अर्निंग पर शेयर में। नेट प्रॉफिट मार्जिन में कंपनी दो सौ पचहत्तर परसेंट प्रॉफिट में है इस साल में। ऑपरेटिंग इनकम में कंपनी उनचास परसेंट जो है इस साल में प्रॉफिट में है। तो इसका हम लोग टोटल्स फिगर्स टोटल्स नंबर्स भी जानेंगे। तो मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी का फंडामेंटल समझाता हूँ। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्क्रीनर डॉट इन पे। आपको अगर शॉर्टकट में बता दूँ तो ये कंपनी जो है लोन प्रोवाइड करता है, तो फाइनेंस कंपनी है। इसका आप टोटल मार्केट कैप देख सकते हो, बहुत ही छोटा कंपनी है, आठ करोड़ तीस लाख कंपनी का मार्केट कैप है। करंट शेयर प्राइस जो हो चुका है कंपनी को डेढ़ रुपया और लोएस्ट प्राइस देखा जाए इस साल में कंपनी जो है बीस पच्चीस पैसा रहा इस साल में सबसे लोएस्ट प्राइस। आज कंपनी डेढ़ रुपये पे ट्रेडिंग कर रहा है और ऑलमोस्ट हाई पे है इस वक्त। कंपनी का बुक वैल्यू देख सकते हो सत्तासी पैसे का है। कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर जो है साढ़े चार परसेंट के आसपास घट चुका है। बाकी फेस वैल्यू कंपनी का दो रुपये का है। तो मैं आपको इसका डिटेल्स दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कंपनी बिल्कुल डेट फ्री है और यहाँ पे जो है कंपनी का प्रोमोटर्स के पास 11.2% का होल्डिंग्स है और यहाँ पे जो रिटर्न ऑन इक्विटी पे दस परसेंट के आसपास कंपनी जो है माइनस पर चल रहा है रिटर्न ऑन इक्विटी पे, ठीक है। तो और क्या क्या है हम लोग देख लेते हैं। तो हम लोग इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्च 2023 के क्वार्टर में कंपनी को एक्सपेंस हुआ है तीन लाख का और सेल जीरो, जीरो हुआ है। तो कंपनी जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट में लॉस पे है तीन लाख का और यहाँ पे नेट प्रॉफिट में कंपनी जो है 86 लाख जो है छियासी लाख कंपनी इस, इस क्वार्टर में प्रॉफिट में है। पिछले क्वार्टर में कंपनी लॉस पे था तीन लाख का। तो आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे कंपनी जो है प्रॉफिट में कैसे आ गया, कंपनी को यहाँ पे जब सेल ही नहीं हुआ। तो कंपनी के पास जो है अदर्स बिजनेस है, बिजनेस है, अदर्स इनकम है, वहाँ पे कंपनी को नब्बे लाख के आसपास जो है इस क्वार्टर में प्रॉफिट हुआ है, जिसके कारण कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ चुका है। यहाँ पे अगर ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो चौबीस लाख का कंपनी को एक्सपेंस हुआ है इस साल में। सेल जीरो है, सॉरी सेल जीरो है, ठीक है। कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में लॉस पे है चौबीस लाख। जितना कंपनी ने एक्सपेंस में यूज़ किया है पूरा का पूरा कंपनी को लॉस हुआ है। फिर भी कंपनी यहाँ पे सत्तर लाख रुपए ऑलमोस्ट प्रॉफिट में है इस क्वार्टर में। पिछले, पिछले सॉरी इस साल में, पिछले साल में कंपनी पच्चीस लाख लॉस पे था। तो मैं आपको फिर से बताता हूँ, अदर्स इनकम में कंपनी को अच्छा खासा मुनाफा हुआ है, जिसके कारण कंपनी जो है लगभग सत्तर लाख के आसपास इस साल में प्रॉफिट में है। इसी के कारण कंपनी का जो शेयर प्राइस में है बहुत ज़्यादा, बहुत बड़ा एक बूम आया है।
क्योंकि हरदम लॉस खाने वाला कंपनी को अचानक अगर प्रॉफिट हो जाता है दोस्तों तो यहाँ पे फिर एक पॉजिटिव चार्ट पैटर्न बन जाता है। कंपनी को सेल्स नहीं हो रहा, जिसके कारण यहाँ पे सेल्स ग्रोथ का नंबर माइनस पे जा चुका है। प्रॉफिट ग्रोथ का नंबर एवरेज है और यहाँ पे सी ए जी आर कंपनी का बहुत बेहतरीन है, देख सकते हो आप। यहाँ पे कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर माइनस पे है। कुछ कुछ चीज़ें नेगेटिव तो कुछ पॉजिटिव हमें देखने को मिल रहा है। कंपनी ने लाइबिलिटीज़ थोड़ा सा जो है घटाया है, दस करोड़ तीन लाख के आसपास लाइबिलिटीज़ और एसेट था, यहाँ पे साढ़े नौ करोड़ के आसपास हो चुका है। तो पचास लाख के आसपास जो है लाइबिलिटीज़ और एसेट को घटा दिया है। अब देखते हैं दोस्तों इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एट्टी से एटी नाइन परसेंट के आसपास जो है पब्लिक का होल्डिंग है और कुल मिला के यहाँ पे eleven point twenty four percent का जो है प्रोमोटर्स का होल्डिंग है। तो ओवरऑल एक पेनी स्टॉक्स का फंडामेंटल हमें देखने को मिल रहा है। इसी तरह का लगभग पेनी स्टॉक्स का फंडामेंटल होता है। सबसे पहले तो दोस्तों पेनी स्टॉक्स में आधे से ज़्यादा लोग फंडामेंटल देखते नहीं है, कुछ कुछ लोग देखते भी हैं तो वो फिर क्या है सिचुएशन को ज़्यादा मैटर करता है उनके लिए। तो हम लोग इस कंपनी का अभी चार्ट पैटर्न को एनालाइज करेंगे। तो मैं आपको लेके आ चुका कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। आज के दिन पाँच पैसा कंपनी ऊपर गया है, वन रुपीज़ फोर्टी थ्री पैसे से कंपनी लगभग वन, वन फिफ्टी, एक रुपया पचास पैसे पे अभी ट्रेडिंग कर रहा है। आज के दिन साढ़े तीन चार परसेंट के आसपास जो है रिटर्न दिया है। और यहाँ पे वीकली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो पंद्रह परसेंट का रिटर्न दिया है इस हफ्ते में कंपनी ने। एक अप ट्रेंड बना हुआ है कंपनी में, ठीक है। यहाँ पे चार्ट पैटर्न एनालाइज करने लायक कुछ है ही नहीं। एक महीने का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे लगभग फिफ्टी सेवन परसेंट जो है इस महीने में रिटर्न दिया है। और यहाँ पे सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न के मुताबिक कंपनी साढ़े तीन सौ परसेंट के आसपास, छः महीने के अंदर कंपनी साढ़े तीन सौ परसेंट लगभग रिटर्न दिया है। ये कंपनी जो है पैंतीस पैसे पे ट्रेडिंग कर रहा था मार्च अप्रैल मई में, उसके बाद कंपनी आज डेढ़ रुपया हो चुका है। तो पेनी स्टॉक्स दोस्तों इसी तरह काम करता है, आपको मालामाल भी कर, कर सकता है और आपको यहाँ पे डुबो भी सकता है। वन ईयर का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो टू सेवेंटी फाइव परसेंट का कंपनी ने रिटर्न दिया है। मैक्स फाइव ईयर का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो ये कंपनी जो है आपको इस वक्त पाँच सौ परसेंट का रिटर्न दिया है। पाँच साल में कंपनी ने एक अच्छा चार्ट पैटर्न बनाया है, थोड़ा ऊपर जाने के बाद यहाँ पे पूरा एक रेंज पे बिजनेस किया है लगभग चार पाँच साल से, ठीक है। यहाँ पे रेंज से बाहर आने के बाद कंपनी सीधा पाँच गुना हो चुका है आपका दो तीन महीने के अंदर। तो नो डाउट कंपनी इस वक्त बहुत अच्छा ट्रेडिंग कर रहा है, क्योंकि कंपनी को जो है पिछले क्वार्टर में हमने पिछले आ, पूरा ये देखा हमने, सॉरी हमने कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस जो लॉस का नंबर जो देखा वहाँ पे कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है। मैक्स टू मैक्स कंपनी अभी भी छः परसेंट के आसपास नेगेटिव रिटर्न पे है। कंपनी लिस्टिंग हुआ था एक रुपया साठ पैसा सन 2000 साल में, उसके बाद कंपनी चालीस रुपया क्रॉस कर चुका था, ठीक है, 2003 के अंदर। चालीस रुपये के बाद कंपनी इतना नीचे गिरा तो कंपनी कितना 2005 से लेके 2023 तक कंपनी इसी रेंज पे बिजनेस कर रहा है। फाइनली इन पाँच साल में अगर देखेंगे तो इस साल कंपनी ने एक अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहा है। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए तो मैं कभी भी निवेश करने को नहीं बोलूँगा, क्योंकि चलती ट्रेन में कभी भी उड़ी नहीं मारना चाहिए। हाँ, शॉर्ट टर्म के लिए अगर आप थोड़ा बहुत निवेश करना चाहते हो, आपको अगर रिस्क को उठाने की कैपेबिलिटी है, आप दोस्तों पेनी स्टॉक्स को प्रॉपर रिसर्च कर सकते हैं, तो ही आप यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए निवेश कीजिए। लॉन्ग टर्म के लिए दोस्तों निवेश करने का बिल्कुल सही समय नहीं है, ऐसे समय पे कभी भी लॉन्ग टर्म के लिए निवेश किया जा सकता है। ठीक है, शॉर्ट टर्म के लिए इसके लिए मना करता हूँ क्योंकि यहाँ पे करेक्शन होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। अगर मोटा मोटी करेक्शन हो गया दोस्तों तो फिर आपका यहाँ पे डेढ़ रुपये का शेयर बीस पैसे पे भी आ सकता है। तो ये चीज़ें भी ध्यान रखिए, पेनी स्टॉक्स में कम से कम निवेश किया जा सकता है, ये भी अपने दिमाग में रखना है। और दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपनी बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।